Sprained का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sprained का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो जो स्प्रेन हो चुका हो उसे हम Sprained कह सकते हैं, यानी कि जिसे मोच आ चुकी हो या जिसे मोच आ गई हो। इसके अलावा Sprained जो है वो स्प्रेन का past tense और past participle होता है, यानी कि स्प्रेन की ही सेकंड और थर्ड फॉर्म होती है Sprained. और स्प्रेन का अर्थ होता है मोच आना या मुड़काना, यानी किसी चीज़ का मुड़ जाना या जैसे पाँव में मोच आ जाना को स्प्रेन कहा जाता है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मेरे टखने में मोच आ गई तो आप कहेंगे I sprained my ankle, I sprained my ankle. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसकी कलाई में मोच आ गई थी तो आप कहेंगे his wrist was sprained, his wrist was sprained. या अगर आप ये कहना चाहें कि टखने में मोच अभी भी उसे परेशान कर रही है तो आप कहेंगे that sprained ankle is still bothering her, that sprained ankle is still bothering her. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।